Hey guys, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो गाइस आज की वीडियो में मैं आपके साथ मैट्रिक्स Hair Care Routine की वीडियो शेयर करने लगी हूँ। होप गाइस आपको मेरी ये वाली वीडियो अच्छी लगे, ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल हो। तो चलिए गाइस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ मेरे चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब और वीडियो को कर दीजिए लाइक। तो चलिए गाइस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। Let's get started. तो गाइज़ आज मैं मैट्रिक्स के प्रोडक्ट यूज़ कर रही हूँ। फुल रूटीन मैं आपके साथ शेयर करूँगी। वैसे मैं रूटीन में यही वाले प्रोडक्ट यूज़ करती हूँ। अगर आपने रिबॉन्डिंग, स्ट्रेटनिंग, केराटिन करवाया तब भी आप ये वाले प्रोडक्ट यूज़ कर सकते हैं। अगर आपने नहीं करवाया तब भी आप यूज़ कर सकते हैं। Shampoo, hair mask and conditioner और सीरम, ये चार चीज़ें हैं। ये चारों चीज़ें आपको यूज़ करनी है। बहुत ही अच्छे वाले अमेजिंग इसके रिज़ल्ट हैं। और प्राइस आप देख सकते हैं, मास्क का प्राइस सिक्स एटी फाइव रुपीज़ है, कंडीशनर टू हंड्रेड रुपीज़ का है और जो शैम्पू है वो साढ़े तीन सौ का है। तो गाइज़ अगर आपने रिबॉन्डिंग करवाई है ना तो आपके लिए ये वाले शैम्पू, ये वाली पूरी रेंज अगर आप इसका यूज़ करेंगे ना, आपके बालों को कुछ भी नहीं होगा, आपके बाल बिल्कुल भी डैमेज नहीं होंगे। तो मैंने जब से रिबॉन्डिंग करवाई है मैं तब से यही वाले प्रोडक्ट यूज़ कर रही हूँ। मुझे बहुत ही अच्छा लगता है इसका रिज़ल्ट। मैंने इसके आ, मतलब दो से तीन शैम्पू तो मैंने इसके यूज़ कर लिए हैं। ईज़िली लोकल मार्केट स्टोर से ना आप मैट्रिक्स के प्रोडक्ट बाय कर सकते हैं या फिर आप ऑनलाइन भी बाय कर सकते हैं। आपको थर्टी ट्वेंटी कुछ ट्वेंटी परसेंट या थर्टी परसेंट कुछ ना कुछ डिस्काउंट इस पर ज़रूर मिलेगा। बहुत ही अच्छे वाले प्रोडक्ट हैं। प्रोफेशनल ये सारे शैम्पू, मास्क, सीरम, ये सभी प्रोफेशनल प्रोडक्ट्स हैं। तो अगर आपने रिबॉन्डिंग नहीं भी करवाई, आप अपने बालों की अच्छी केयर करना चाहते हैं, कि आप चाहते हैं कि मेरे बाल बिल्कुल स्ट्रेट लगें, मतलब कि बिल्कुल लुक बालों की बहुत ज़्यादा अच्छी आई, तब भी आप ये वाले प्रोडक्ट यूज़ कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर थोड़ा सा वीडियो को फास्ट किया हुआ है। बहुत अच्छा ये वाला शैम्पू लेदर करता है। Three fifty, three forty five इसका प्राइस है, बट आपको कुछ ना कुछ डिस्काउंट इस पर ज़रूर मिल जाएगा। इसका मास्क इतना ज़्यादा अच्छा है ना, जो स्पा भी आप कह सकते हैं। मैं तो उसे एज अ कंडीशनर भी यूज़ कर लेती हूँ। मतलब फुल रूटीन, ऑनेस्ट रूटीन मैं आपके साथ शेयर करूँगी जिस तरह से मैं ये वाले प्रोडक्ट यूज़ करती हूँ। तो सबसे पहले मैंने शैम्पू का यूज़ किया है। हफ्ते में दो बार आपको हेयर वॉश हेयर वॉश ज़रूर करना है। ऑयलिंग भी आप कर सकते हैं। ये नहीं है कि आपने रिबॉन्डिंग करवाई है तो आपको ऑयलिंग नहीं करनी। मैं हफ्ते में दो बार ऑयलिंग ज़रूर करती हूँ।
तो देखिए हेयर वॉश मैंने कर लिया है। अब मुझे मास्क का यूज़ करना है। आप चाहे तो कंडीशनर का यूज़ भी कर सकते हैं, बट अगर आपके बाल बहुत ज़्यादा ड्राई रहते हैं, रिबॉन्डिंग करवाने के बाद अगर आपके बाल ना बहुत ज़्यादा ड्राई हो गए हैं, तो आप जो ये मास्क है ना, इसे एज अ कंडीशनर भी यूज़ कर सकते हैं। बहुत ही अच्छा वाला आपको रिज़ल्ट देखने को मिलेगा। तो मेरे बाल बहुत ज़्यादा ड्राई रहते हैं, तो इसीलिए मैं ये वाला mask as a conditioner use कर रही हूँ। तो देखिए इतनी आपको क्वांटिटी लेनी है, अपने बालों की लेंथ के अकॉर्डिंग इसकी क्वांटिटी लीजिए। सबसे पहले आपको इसे लेंथ पर लगाना शुरू करना है। जितनी भी अमाउंट बच जाए वो आप स्कैल्प पर लगा सकते हैं। आपको बालों को स्ट्रेच करना है। आप देख सकते हैं कि मैं किस तरह से आ, मास्क को अपने बालों पर लगा रही हूँ। वेट हेयर पर आपको इसे लगाना है। जिस तरह से हम कंडीशनर का यूज़ करते हैं ना, सेम वही मेथड है, उसी तरह से आपको इसे यूज़ करना है। कम से कम पाँच मिनट के लिए इसे अपने बालों पर लगा रहने दें। ये भी इतना अच्छा लेदर करता है ना। इसके बाद आपको कोई भी शैम्पू नहीं करना है। जैसे हम कंडीशनर का यूज़ करते हैं जस्ट वैसे ही हमें इसका यूज़ करना है। बालों पर अच्छी तरह से मसाज करनी है, बालों को स्ट्रेच कर करके ये वाला जो मास्क है ना इसे लगाना है। तो देखिए दो से तीन मिनट के लिए अच्छी तरह से मैंने अपने बालों पर इसे इसकी मसाज की है और इसे अब मैंने पाँच मिनट के लिए इसी तरह से छोड़ देना है। पाँच मिनट के बाद फिर से आपको बालों पर अच्छी तरह से मसाज करनी है, बालों को स्ट्रेच करना है। इससे क्या होगा ना, जो ये मास्क हमने लगाया ना, ये सारे बालों पर लेंथ पर अच्छी तरह से लग जाएगा। जो हमने पाँच मिनट बीच में इसे रखा है, इसका बहुत ही अच्छा रिज़ल्ट बालों पर आ जाएगा। अगर आपके बाल बहुत ज़्यादा ड्राई रहते हैं ना, तो वो भी प्रॉब्लम आपकी ख़त्म हो जाएगी। तो देखिए पाँच मिनट बाद अब मैं फिर से बालों पर, बालों को स्ट्रेच कर रही हूँ। इसके बाद आपको नॉर्मल पानी से ना पानी डाल लेना है अपने बालों पर। कोई भी शैम्पू का इसके बाद आपको यूज़ नहीं करना है। आपके बाल इतने ज़्यादा सुंदर, सॉफ्ट, सिल्की, स्मूथ हो जाएंगे। बहुत अच्छे वाले प्रोडक्ट है, थोड़े से कॉस्टली हैं, बट अगर आपने रिबॉन्डिंग करवाई है, इतना पैसा खर्च किया है, तो आपको बालों की अच्छी केयर तो करनी ही पड़ेगी। मास्क लगाने के बाद जब आप पानी डालोगे ना, तब भी आपको इंस्टेंट रिज़ल्ट देखने को मिलेगा कि आपके बाल इतने सॉफ्ट, स्मूथ, सिल्की, शाइनी हो जाएंगे ना। आप चाहे तो अगर आपके बाल बहुत ज़्यादा ड्राई नहीं रहते हैं ना, तो आप कंडीशनर का भी यूज़ कर सकते हैं। तो देखिए इस तरह से आपको पानी डालते रहना है। सारा मास्क, जितना भी मास्क है वो सारा बालों में से निकल जाना चाहिए।
मुझे ये सभी प्रोडक्ट काफ़ी ज़्यादा अच्छे लगते हैं। मैं पिछले आठ आठ से लेकर नौ दस महीने मुझे हो गए हैं ये सभी प्रोडक्ट यूज़ करते हुए। तो गाइज़ देखिए, हेयर वॉश मैंने कर लिया है। अब मुझे टावल ड्राइंग करनी है। टावल ड्राइंग के लिए ना आप देख सकते हैं कि मैं किस तरह से अपने बालों में से सारे जितना भी पानी है ना उसे निकालूंगी। बालों को ज़ोर ज़ोर से खींचना नहीं है, टावल बालों पर नहीं मारना है, क्योंकि रिबॉन्डिंग में हमारे बाल बिल्कुल सिल्की स्मूथ हो जाते हैं और ना मतलब बाल हमारे बहुत ज़्यादा वीक भी हो जाते हैं। जो रियलिटी है कि रिबॉन्डिंग करवाने से हमारे बाल बहुत ज़्यादा वीक हो जाते हैं। तो आपको टावल को ज़ोर ज़ोर से अपने बालों पर नहीं मारना है, बिल्कुल आराम से पानी को सोक करना है। इसके बाद मुझे सीरम का यूज़ करना है। बहुत ज़्यादा गीले बालों में मैं सीरम का यूज़ नहीं करूँगी। जब मेरे बाल 50% ड्राई एंड 50% वेट होंगे ना, तब मुझे सीरम का यूज़ करना है। फिंगर्स की हेल्प से ना अपने बालों को इस तरह से टेंगल फ्री आप कर सकते हैं। ये देखिए, ये बहुत ही अच्छा वाला तरीका है। इससे आपके बालों में टेंगल्स नहीं पड़ेंगे, क्योंकि हमने मास्क का यूज़ किया है तो हमारे बाल वैसे ही काफ़ी ज़्यादा सॉफ्ट हो गए हैं, काफ़ी ज़्यादा सिल्की हो गए हैं। तो गाइज़ अब मैं सीरम का यूज़ कर रही हूँ। सीरम की क्वांटिटी भी आप देख सकते हैं, सिर्फ पाँच से छः ड्रॉप्स मैंने इसकी यूज़ की हैं। और इसे लगाने का सही तरीका यही है कि बालों को आगे की तरफ करके लेंथ से हमें शुरू करना है और आपके हाथों पर जितनी भी अमाउंट बच जाती है, जितना भी सीरम बच जाता है, उसे आपको स्कैल्प पर लगाना है। डायरेक्ट सीरम को आप स्कैल्प पर मत लगाइए, लेंथ से स्टार्ट कीजिए। अगर आप इस तरह से ये वाले प्रोडक्ट यूज़ करेंगे, अपने बालों का ध्यान रखेंगे, तो आपके बाल बिल्कुल भी डैमेज नहीं होंगे, आपके बाल बिल्कुल भी रिबॉन्डिंग के बाद ख़राब नहीं होंगे। तो देखिए गाइज़, अब मेरे बाल अच्छी तरह से सूख गए हैं और आप मेरे बाल देख सकते हैं कि कितने ज़्यादा सुंदर लग रहे हैं, लुक कितनी ज़्यादा अच्छी आई है। तो अगर आप भी मैट्रिक्स के प्रोडक्ट यूज़ करना चाहते हैं तो मैं आपको रेकमेंड करूंगी कि आप इसे यूज़ कर सकते हैं। इस तरह से आपको इसका यूज़ करना है। होप गाइज़ आपको मेरी ये वाली वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें।